Hello friend, welcome to Graphic Nest. Friend, में जो आज की वीडियो है illustrator पर है और जो टॉपिक है वो है आपका artboard. तो फ्रेंड, जो artboard है वो आपका डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म में यूज़ होता है, जैसे कि प्रिंट हो गया, जैसे कि आप यूआई डिज़ाइन करते हो तब इसका यूज़ होता है, और आप वेब यूज़ करते हो वेब के लिए जब आप मोशन ग्राफिक करते हो तब भी आप artboard का यूज़ करते हो। तो फ्रेंड, मैं कोशिश करूँगा कि इसको पूरा कवर करूँ और इसके काफ़ी हिडन फीचर है वो बीच बीच में आएंगे, वो मैं आपको बताता रहूँगा। सो फ्रेंड, मैं स्टार्ट करता हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जैसे फाइल में जाएंगे आप न्यू करेंगे तो देखेंगे यहाँ पे एक एक्स, आपका ऐसे सेक्शन आएगा जिसमें रिसेंट आपके दिखा रहा होगा कि आपने रिसेंट जो यूज़ करें वो यहाँ पे दिखाएगा। तो अभी मैं प्रिंट पे जाता हूँ सिंपल, और पहला लेटर साइज़ है, आप यहाँ से इसको रिसाइज भी कर सकते हैं, यहाँ से आप इसकी ओरिएंटेशन चेंज कर सकते हैं, यहाँ आप ब्लीडिंग दे सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे सी एम वाई के मोड है और आर जी बी मोड है। आर जी बी आपका इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जैसे वेब के लिए हो गया या आप डिजिटल मीडिया के लिए यूज़ करते हो, ठीक है। तो अभी मैं सी एम वाई के रख रहा हूँ सिंपल प्रिंट मीडिया के हिसाब से, और सिंपल लेटर पे और यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक करता हूँ। तो देखेंगे इस तरीके से आपके सामने एक artboard ओपन होगा, ठीक है। तो मैं आपको सबसे पहले ये बता दूं कि इसको हम artboard ही क्यों कहते हैं, क्योंकि आप देखेंगे जो आपके अलग सॉफ्टवेयर है, आपका कोरल ड्रॉ है या इन डिज़ाइन है, उसमें आप पेजेस शो करता है। तो illustrator की मीनिंग जो ले ले रखी है वो ले रखी है एक आर्टिस्ट से। हम आर्टिस्ट को भी illustrator बोलते हैं, तो आर्टिस्ट अपने artboard पे वर्क करता है, तो इसलिए ये illustrator का पार्ट है, तो इसलिए इसको artboard इसको नाम दे दिया गया है। सो फ्रेंड, ये थी आपके artboard की कहानी कि हम artboard क्यों कहते हैं। तो मैं इसके फीचर पे आता हूँ सीधा। ये देखेंगे आप सिंपल इस पर क्लिक करेंगे तो आ, मैं पहले इधर क्लिक कर देता हूँ। सिंपल इस पर क्लिक करेंगे तो देखेंगे यहाँ पे इसके जो फीचर है वो ओपन कर देगा। तो सबसे पहले देखेंगे यहाँ पर एक प्री डिफाइंड साइजेस होते हैं, आप यहाँ से ले सकते हैं या, या आप यहाँ पर भी डाल सकते हैं, हाइट विड्थ जो मैनुअल आप डाल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बीच में देखेंगे आईफोन, आईफोन, आई प्रो ये सब दिखा रहा है। ये आप जब यूआई डिजाइन करते हो तो उसके हिसाब से ये आपको इंटरफेस आपका साइजिंग कर देगा, ठीक है। तो आप यूआई जब डिज़ाइन करते हो आप यहाँ से साइजेस ले सकते हो और आप अपना भी साइज डाल सकते हैं। यहाँ पे आपका जो है वो आपका मोशन ग्राफिक के लिए हो गया, ठीक है। तो अलग अलग साइजेज है, आप यहाँ से भी ले सकते हो और आप यहाँ से भी डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आता है आपका ओरिएंटेशन। अगर आप लैंडस्केप चाहो चाहो तो यहाँ से सिंपल क्लिक करके लैंडस्केप कर सकते हो, यहाँ से सिंपल पोर्ट्रेट। और यहाँ पे आप देखेंगे न्यू आउट न्यू artboard. तो न्यू artboard से मतलब है कि आप सिंपल क्लिक करेंगे तो आपका artboard यहाँ पे इंसर्ट हो जाएगा, या आप यहाँ से भी इंसर्ट कर सकते हैं। देखेंगे artboard का एक ऑप्शन आ रहा है आपको, यहाँ से भी आप इसके पैनल से भी आप सिंपल क्लिक करेंगे तो देखेंगे आपका artboard इंसर्ट हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे देखेंगे इसकी नेमिंग आ रही है, तो आप नेमिंग भी रख सकते हैं अपने समझ के लिए। सपोज करो कि आपने कई डिज़ाइन इसमें बनाया है, किसी में आपने फ्लायर बनाया है, किसी में आपने पैकेजिंग बॉक्स बनाया है, तो आप अपनी समझ के लिए इनके नेम रख सकते हैं। सपोज करो कि पहले artboard पे आपने आ, कोई फ्लायर डिज़ाइन किया तो आप फ्लायर आप सिंपल यहाँ लिख देंगे, यहाँ पे टाइप कर देंगे और सिंपल एंटर प्रेस करेंगे तो देखेंगे यहाँ पे आप इसकी नेमिंग भी यहाँ पे शो कर रहा है फ्लायर। ये बस आपकी समझ के लिए, ठीक है। सो फ्रेंड, इसके मैं अगले ऑप्शन पे चलता हूँ, वो है आपका देखेंगे यहाँ पे delete artboard. आप सिंपल यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं। मैं उस, उस artboard को आपको सिंपल सेलेक्ट करना है, सिंपल इस तरीके से यहाँ से, ठीक है। यहाँ से आप डिलीट ऑप्शन करेंगे तो देखेंगे यहाँ से डिलीट हो जाएगा। आप यहाँ से भी डिलीट कर सकते हैं, यहाँ पे भी आपके पैनल में ऑप्शन दिखा रहा है, तो सिंपल यहाँ से करेंगे तो डिलीट हो जाएगा, ठीक है। ये अभी इसका फ्लायर, इसका मैं नेम रीनेम कर देता हूँ, अभी सिंपल artboard ही रहने देता हूँ, ठीक है, और वन रहने देता हूँ, ठीक है। सो फ्रेंड, मैं इसके अगले ऑप्शन पे चलता हूँ, वो है आपका देखेंगे यहाँ पे एक दिखा रहा है move copy artwork with artboard. तो इसकी मीनिंग मैं क्लियर कर देता हूँ आपको। मैं एक पहले एक फाइल ओपन कर लेता हूँ सिंपल यहाँ पर, सो that आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। कवर कंसेप्ट, यहाँ पे मैंने कुछ कवर के कंसेप्ट बनाए थे, तो यहाँ से मैं एक सिंपल यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और इस वाले artboard पर अपने वाली फाइल पे जाता हूँ और यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो अगर आप इस ऑप्शन को यहाँ से ऑफ कर देते हैं तो ऑफ करने से क्या होगा, जब भी आप artboard को मूव करेंगे तो देखेंगे आपका डिज़ाइन मूव नहीं होगा, आपका डिज़ाइन वहीं का वहीं रह जाएगा, ठीक है। मैं अभी के लिए अंडू कर देता हूँ। जब आप इस ऑप्शन को ऑन रखते हैं तो मैं प्रेफर करूँगा कि इस ऑप्शन को हमेशा ऑन रखिएगा, क्योंकि आ, ये आपको बेनिफिट ही पहुँचाएगा। अब मैं सिंपल इस पर क्लिक कर देता हूँ, जैसे ही आप artboard को फिर मूव करेंगे तो आपका डिज़ाइन भी मूव होगा, ठीक है। तो एक चीज़ और मैं बता देता हूँ, इसमें एक हिडन फीचर है, जैसे आप ऑल्ट के साथ इसे क्लिक करते हैं तो देखेंगे आपके artboard की एक और कॉपी बन जाएगी। तो आप पूरी कंप्लीट artboard की विद डिज़ाइन भी आप इस तरीके से कॉपी कर सकते हैं, ठीक है। नहीं तो अदरवाइज अगर आप यहाँ से इंसर्ट करेंगे तो सिंपल एक artboard blank artboard open होगा, जो कि आपका लास्ट साइज जो भी होगा उसका एक नया नया artboard ओपन कर देगा विदाउट डिजाइन। सो फ्रेंड, मैं artboard के अगले फीचर पे चलता हूँ। तो आप देखेंगे यहाँ पे एक दिखा रहा है artboard ऑप्शन। अब अगर आप इस पर सिंपल क्लिक करेंगे तो देखेंगे यहाँ पर ये चीज़ें तो मैंने आपको बता दी, यहाँ से आप साइज़ डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे देखेंगे एक ऑप्शन दिखा रहा है आपको शो सेंटर मार्क। अगर आप इस पर सिंपल क्लिक कर देते हैं और ओके कर देते हैं तो देखेंगे इस artboard का ये सेंटर आपको शो कर रहा है, ठीक है। अब आ, मेरे को समझ नहीं आता ये ऑप्शन यहाँ पर इन्होंने क्यों शो किया हुआ है, इसका मतलब कुछ खास यूज है नहीं, तो बस ये मेरे को आपको बताना था। तो सिंपल मैं इसे अभी ऑफ कर देता हूँ। अच्छा, तो ये दो ऑप्शन और है, शो क्रेस क्रॉस हेयर और शो वीडियो सेफ एरिया, ठीक है। इसके लिए मैं एक नया artboard ओपन करता हूँ, एक नई फाइल, सॉरी एक नई फाइल ओपन करता हूँ, जिससे आपको मैं ज़्यादा क्लियरली बता दूंगा, बता पाऊँगा। तो अभी मैं इसे कैंसिल कर देता हूँ। सिंपल मैं एक न्यू artboard लेता हूँ और इसे क्रिएट कर देता हूँ, ठीक है। और आ, मैं आपको एक चीज़ दिखा देता हूँ। यहाँ से मैं सपोज करो कोई जब मोशन ग्राफिक के लिए बनाते हैं तो उसका कोई साइज़ मैं यहाँ से ले लेता हूँ, सपोज़ को S D B one eighty, ठीक है, तो वन ज़ीरो एट ज़ीरो, और इसको मैं यहाँ से चेंज कर देता हूँ, इसका ओरिएंटेशन लैंडस्केप कर देता हूँ सिंपल, ठीक है। अब मैं आपको दिखाता हूँ, सिंपल यहाँ से क्लिक करेंगे और आप इन दोनों को ऑन करेंगे, फिर ओके करेंगे तो देखेंगे यहाँ पे एक गाइडलाइन यहाँ पे शो कर देता है। ये इसलिए होता है कि जब आप मोशन ग्राफिक में काम करते हैं और ज़्यादातर मोशन ग्राफिक के जो भी डिज़ाइनर होते हैं वो आपका एआई या आपका फ़ोटोशॉप में ही काम करते हैं और वहाँ से डिज़ाइन ले जाते हैं और उस उसके बाद आपका प्रीमियर पे उसको मोशन करवाते हैं, ठीक है। तो ये आपको बस दिखाने के लिए कि यहाँ पर जो इतना एरिया आपका सेफ एरिया है जिस पे आपको डिज़ाइन करना है, तो बस ये चीज़ें वो यहाँ इस ऑप्शन से जो है वो मैं दिखा देता हूँ। इस ऑप्शन से जो ये चीज़ें हैं ये हाईलाइट कर देता है सो that आपको डिज़ाइन करने में आसानी हो। सो फ्रेंड ये था इन दोनों ऑप्शन का यूज़। तो अभी मैं इसे कैंसिल कर देता हूँ और अपनी फाइल में ही चला जाता हूँ। सिंपल इसको नो कर देता हूँ और अपने फाइल में चला जाता हूँ। इसके बाद जो ऑप्शन आता है फ्रेंड वो आता है आपका, मैं सिंपल इधर क्लिक करके इसे पहले लाता हूँ ऑप्शन को। ये है आपका देखेंगे fade region outside artboard. अगर मैं इसे ऑफ कर देता हूँ तो देखेंगे जो जो इसके बाद का जो एरिया artboard के बाहर का वो वाइट हो जाता है। तो आप कोशिश करें कि इसे ऑन ही रखें क्योंकि आपको ये कन्फ्यूजन सा क्रिएट करता है, सो that आपको आपको जो रिसाइजिंग करनी है उसमें ये प्रॉब्लम करेगा। तो इसलिए आप इसको कोशिश करें कि इसको ऑन ही रखें और इसे ओके कर दें, ठीक है। तो देखेंगे ये पुराने मोड पे आ जाएगा। सो फ्रेंड मैं इसके बाकी फीचर पे चलता हूँ और मैं इधर अभी के लिए मैं ये artboard डिलीट कर देता हूँ। यहाँ से सिंपल सारे artboard यहाँ से डिलीट कर देता हूँ, ठीक है, और ये सब यहाँ से डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। तो अब मैं अगले फीचर पे चलता हूँ, इसके मैं दिखा देता हूँ सिंपल। और यहाँ पे जो है वो है साइजिंग। ये तो पोजीशनिंग है आपकी, जो artboard की पोजीशनिंग है, ये कुछ इसका कुछ खास यूज़ नहीं है। तो मैं पहले यहाँ पे एक artboard इंसर्ट कर लेता हूँ सिंपल इस तरीके से, ठीक है। ये देखेंगे जो ये है रेफरेंस पॉइंट, इसका क्या यूज है मैं आपको बता देता हूँ। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे और उसके बाद जब आप artboard का साइज चेंज करेंगे, तो अभी मैं इसका थोड़ा मोड चेंज कर देता हूँ, यहाँ से रूलर ऑन कर देता हूँ, कंट्रोल are करेंगे तो आप यहाँ पे रूलर शो करेगा। और इसके बाद राइट क्लिक करेंगे सिंपल और इसे आप अपने हिसाब से इसकी जो स्केलिंग कर सकते हैं। मैं अभी इंचेस कर देता हूँ, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ। अगर आपने इसका जो रेफरेंस पॉइंट एक्सट्रीम लेफ्ट वाला चूज़ किया है और इसके बाद अगर आप इसकी विड्थ चेंज करते हैं तो देखेंगे इस साइड को ये इंक्रीज करेगा, सेंटर से इंक्रीज नहीं करेगा। तो मैं दिखा देता हूँ, जैसे मैं नाइन इंचेस करता हूँ तो देखेंगे यहाँ से ये एक इंच आपका इंक्रीज हो गया। और अगर मैं सेंटर पे रखता हूँ और इसके बाद मैं इसके विड्थ को चेंज करता हूँ, सपोज करो मैं फाइव रखता हूँ, तो देखेंगे दोनों साइड से हो गया, ठीक है। ये सिर्फ रेफरेंस पॉइंट है कि आपको किस साइड से इंक्रीज चाहिए, किस साइड से आपको डिक्रीज करना है आपको। सो फ्रेंड एक इंपॉर्टेंट हिडन फीचर था जो मैं आपको बताना भूल गया, मैं आपको बता देता हूँ।
इस वाले artboard को मैं सिंपल डिलीट कर देता हूँ और मैं दोबारा artboard ऑप्शन पे जाता हूँ। और फ्रेंड अगर आप चाहते हो कि जो artboard है वो आप, आप आपका कस्टमाइज साइज हो, सपोज करो यहाँ से तो देखो आप इंसर्ट कर ही रहे हो, ठीक है, यहाँ से तो इंसर्ट करने पे आपका artboard इंसर्ट हो रहा है, और जैसे अगर आप इस तरीके से ड्रॉ करेंगे तो देखेंगे आप जिस साइज़ का भी ड्रॉ करेंगे उसी साइज़ में आपका artboard आपका उसी साइज़ का आपका बन जाएगा। तो आप इस तरीके से ड्रॉ करके भी अपने artboard को आप साइजिंग दे सकते हैं या न्यू artboard इस तरीके से भी क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। मैं दिखा देता हूँ, आप इस तरीके से देखेंगे ये सारे artboard आपके क्रिएट होते जा रहे हैं। देखेंगे आपको नंबरिंग दिखा रहा है यहाँ पर और नेमिंग दिखा रहा है, ठीक है। ये भी एक मतलब ये एक हिडन फीचर है कि आप इस तरीके से भी आप, आप ड्रॉ करके भी आप अपना artboard क्रिएट कर सकते हैं। तो फ्रेंड एक और हिडन फीचर है, मैं वो भी आपके साथ शेयर कर देता हूँ। और अभी मैं इन artboard को सिंपल यहाँ से डिलीट कर देता हूँ, ठीक है, और यहाँ से एक दो artboard और इंसर्ट कर देता हूँ सो that मैं उस फीचर के बारे में आपको बता पाऊँ। अगर फ्रेंड आप चाहते हो कि बॉटम में आपने सपोज करो कोई बैंड आपने ड्रॉ किया, ठीक है, इस तरीके से यहाँ पे बैंड आपने कोई ड्रॉ किया, ठीक है, मैं ठीक है यहाँ पे आपने ड्रॉ किया और आप चाहते हो कि ये जो मैं कॉपी और दोबारा मैं जब पेस्ट करूँ तो ये सारे artboard के बॉटम में आ जाए सेम इसी पोजीशन में। तो आपको करना क्या है, कंट्रोल सी करना है, कंट्रोल शिफ्ट ऑल्ट वी, यानी कंट्रोल शिफ्ट ऑल्ट और वी आप प्रेस करेंगे तो देखेंगे आपके सारे artboard पे ये जो बैंड है आपके अपने आप पेस्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड ये एक छोटा सा हिडन फीचर था जो मैंने आपके साथ शेयर किया। तो फ्रेंड मैं इसके अगले फीचर पे चलता हूँ। इसका जो अगला फीचर है वो आपका साइजिंग का ही है, यहाँ से भी आप साइजिंग कर सकते हैं, ठीक है। अभी के लिए मैं ये artboard सारे डिलीट कर देता हूँ सिंपल, और ये जो बैंड है ये सारे डिलीट कर देता हूँ यहाँ से, ठीक है। सो फ्रेंड मैं इसके अगले फीचर पे चलता हूँ, वो है आपका, मैं आपको बता देता हूँ, वो है आपका रीअरेंज ऑल। तो इसकी मीनिंग क्या है, आ, इसको बताने के लिए मेरे को पहले कुछ artboard यहाँ पे इंसर्ट करने होंगे, तो मैं सिंपल इंसर्ट कर देता हूँ इस तरीके से, ठीक है। तो फ्रेंड इसके बाद आप जाएंगे रीअरेंज ऑल, ठीक है। रीअरेंज ऑल में देखेंगे यहाँ पे आपको लेआउट के इसके अलग अलग जो ग्रिड बता रहा है आपको। अगर मैं इस पर ये वाला चूज़ करता हूँ अरेंज बाय कॉलम, और सिंपल एक ही रहने देता हूँ और उसे ओके करता हूँ, तो देखेंगे आपके सारे artboard जैसे आप कोरल में देखते हैं या जैसे आप इनडिजाइन में देखते हैं तो उस तरीके से आपको ये शो करने लग जाएगा, ठीक है। और इसके बाद इसके और भी फीचर है, मैं रीअरेंज करता हूँ, उसके बाद ये वाला लेआउट चूज़ करता हूँ और यहाँ पे कॉलम कर देता हूँ टू, तो देखेंगे टू टू के कॉलम बन के ये इंसर्ट उस उस शेप में ये अरेंज कर देगा। तो मैं सिंपल ओके कर देता हूँ, तो देखेंगे आपके ये टू कॉलम में अरेंज कर देगा, ठीक है। इसके अगर बाद में अगर रीअरेंज में जाता हूँ, दोबारा ये वाला चूज़ करता हूँ ग्रिड बाई कॉलम, तो ये रोज़ है, अगर मैं रोज़ थ्री कर देता हूँ तो देखेंगे ये थ्री रोज़ में आपको शो करेगा। तो देखेंगे ये वन टू थ्री, ठीक है। इसके बाद मैं जितने भी इंसर्ट करूँगा तो इसके आगे आगे इंसर्ट होते चले जाएंगे, ठीक है। तो ये एक तरीके से artboard को अरेंज करने का तरीका है, आप इससे artboard को अरेंज कर सकते हैं। तो फ्रेंड मैं इसके अगले फीचर पे चलता हूँ। अगला फीचर मैं आपको बताता हूँ। अगर मैं सपोज करो यहाँ पर कुछ ड्रॉ करता हूँ इस तरीके से, सपोज करो यहाँ इस वाले artboard में आपका कुछ डिज़ाइन बना हुआ है, बीच में इस artboard में आपका कुछ डिज़ाइन बना हुआ है। मैं इसका कलर चेंज कर देता हूँ, सिंपल रेड कर देता हूँ, ठीक है। और आप चाहते हो कि आपका वही artboard डिलीट हो जिसमें भी कोई डिज़ाइन नहीं बना, तो उस केस में आप क्या करेंगे, सिंपल यही वाला पैनल आप ओपन कर देंगे जो कि आपका यहाँ शो कर रहा है, देखेंगे, ठीक है। और मैं यहाँ पर जाऊँगा, इसके देखेंगे जो ऑप्शंस है यहाँ पे क्लिक करूँगा सिंपल, और यहाँ पे डिलीट एम्प्टी artboard, देखिए मैं जैसे डिलीट एम्प्टी artboard पर क्लिक करता हूँ तो देखेंगे जो भी आपका artboard में डिज़ाइन नहीं था वो artboard आपके डिलीट हो गए। सो फ्रेंड, इस तरीके से जो आपके जो ब्लैंक artboard है वो आप इस तरीके से डिलीट कर सकते हैं एक ही कमांड में, ठीक है। तो मैं इसके अगले फीचर पे चलता हूँ और ये अभी artboard डिलीट कर देता हूँ, ठीक है, ये भी डिलीट कर देता हूँ। तो अगला फीचर है फ्रेंड ये है कि अगर आपने कोई डिज़ाइन बनाया है, सपोज़ करो कोई शेप का आपने डिज़ाइन बनाया हुआ है यहाँ पर, इसी को मैं सपोज़ कर लेता हूँ कि कोई आपने स्टिकर बनाया है इस तरीके से, और इसका कोई साइज़ मैं रख लेता हूँ simple four inches by four inches रख लेता हूँ, ठीक है। तो और इसमें सपोज़ करो अभी कोई रेड कलर फिल कर देता हूँ और इसे यहाँ से आउटलाइन रन कर देता हूँ, ठीक है। और फ्रेंड अगर आप चाहते हैं कि जिस साइज़ का आपने डिज़ाइन बना दिया है उसी साइज़ का आपका artboard हो जाए और आपको artboard का डिज़ाइन आप जो साइज़ है उसको आपको डिफाइन ना करना पड़े, यानी डालना ना पड़े, तो उस केस में आपको क्या करना है, सिंपल आप इसी ऑप्शन पे जाएंगे artboard tool पे और इस पर आप डबल क्लिक करेंगे सिंपल इस तरीके से, तो देखेंगे जो आपका artboard का जो साइज़ है वो आपका जो भी आपने डिज़ाइन डिफाइन बनाया होगा या डिफाइन किया होगा तो उसी साइज़ का आपका artboard हो जाएगा। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखेंगे उसी के नीचे आपका देखेंगे artboard दिखा रहा है। तो मैं अभी अंडू कर देता हूँ। तो फ्रेंड एक और तरीका है artboard के साइज़ को डिफाइन करने का, वो भी मैं आपको आपके साथ शेयर कर देता हूँ। अगर आप कोई साइज़ लेते हैं इस तरीके से, ठीक है, मैं अभी इसको इसको जो फिल है नन कर देता हूँ, ठीक है, और इसकी आउटलाइन में कोई कलर डाल देता हूँ इस तरीके से, ठीक है। और मैं चाहता हूँ कि ये जो है वो artboard में कन्वर्ट हो जाए, तो आपको करना क्या है, artboard ऑप्शन में जाना है यहीं से, और सिंपल यहाँ ऑप्शन आप ऑन करेंगे और इसे करेंगे कन्वर्ट टू artboard, तो देखेंगे ये आपका artboard artboard में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप रेक्टेंगल ड्रॉ करके उसको artboard में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। सो फ्रेंड मैं इसके अगले फीचर और लास्ट फीचर में चलता हूँ, वो है आपको artboard को अलाइनमेंट करना, ठीक है। उसके लिए आपको करना क्या है, सिंपल यही artboard tool लेना है और आपका अगर artboard देखेंगे ये आपके अभी अरेंज नहीं है और यानी अलाइनमेंट नहीं है, तो आपको करना है क्या, सिंपल इस तरीके से आपको सेलेक्ट करना है और आप देखेंगे यहाँ पे सिंपल टॉप अगर आप प्रेस करते हैं तो देखेंगे आपका टॉप लाइन हो जाएगा, अगर आप सेंटर प्रेस करते हैं तो देखेंगे सेंटर प्रेस हो जाएगा, सेंटर लाइन हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आप इसके अलाइनमेंट के साथ आप प्ले कर सकते हैं।
सो फ्रेंड, ये था आपका artboard ऑप्शन और artboard tool. So friend, I hope जो ये वीडियो है आपकी जो Illustrator की नॉलेज को और इंक्रीज़ करेगी। सो फ्रेंड, ये वीडियो आपको कैसी लगी अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो ये वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा। तो फ्रेंड, आप जितना लाइक करेंगे उतना मेरे को मोटिवेशन मिलेगा। और फ्रेंड, कोशिश कीजिएगा कि ये वीडियो शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि जो नॉलेज है वो शेयर ज़रूर होनी चाहिए। तो फ्रेंड, आज की वीडियो में इतना ही। Thank you.